नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। मैं विद्याशंकर तिवारी हूँ। सियासत में कब क्या होगा कुछ पता नहीं। कहाँ संविधान की लकीर खत्म होती है और कहाँ शुरू होती है ये भी सियासतदान भूल जाते हैं। Kerala में कुछ ऐसा ही संवैधानिक संकट पैदा हुआ है CAA को लेकर के। दरअसल वहाँ हुआ क्या कि पहली बार Kerala विधानसभा ने CAA के खिलाफ प्रस्ताव पारित किया था। ये वाकया है 31 दिसंबर का, और उसके बाद 10 जनवरी को उसने दिल्ली के 3 अखबारों में विज्ञापन जारी कर दिया, Kerala फर्स्ट करके, यानी कि हम सबसे पहले नंबर पे। उसमें जो जिक्र किया है वो संवैधानिक मान्यताओं, मूल्यों को बचाने का जिक्र है कि इसमें भी हम आगे रहे, बाकी शिक्षा, स्वास्थ्य वगैरह वगैरह में जो कुछ भी उपलब्धियां हैं उसका जिक्र है, और मुख्यमंत्री का जो है उस पर फोटो दिया गया है Pinarayi Vijayan का। तो जैसे ही विज्ञापन जारी हुआ, इसमें सियासी गलियारे में इसकी चर्चा शुरू हो गई। इसी बीच जो वहाँ के Governor हैं आरिफ मोहम्मद खान, और काफ़ी वोकल भी हैं, वो दिल्ली पहुँचे और उन्होंने बयान जारी किया, Kerala सरकार ऐसा नहीं कर सकती। दरअसल जो डिस्प्यूट है वो इस बात को लेकर के है, जो उन्होंने सवाल उठाया कि जनता के पैसे के से कैसे कोई सरकार सियासी विज्ञापन दे सकती है। उनका कहना है कि यदि किसी पॉलिटिकल पार्टी ने ऐसा बयान दिया होता तो कोई दिक्कत नहीं थी, यदि पॉलिटिकल पार्टी ने विज्ञापन जारी किया होता तो भी कोई दिक्कत नहीं थी, क्योंकि राजनीति में ऐसा होता है। लेकिन संवैधानिक तरीके से चुनी गई सरकार और संसद के दोनों सदनों द्वारा पारित कानून के खिलाफ ऐसा ऐड कैसे जारी कर सकती है? वो सोचेंगे तो उनकी बात में दम है। दम इसलिए है कि आपने अपनी उपलब्धियों का बखान किया, यहाँ तक ठीक है, लेकिन Kerala सबसे पहले जो आप बात कहना चाहते हैं, वी आर वन फर्स्ट, जो उसका टाइटल है विज्ञापन का, और उसमें मुख्यमंत्री का जो फोटो दिया गया है, इस पे वो जो सवाल उठा रहे हैं कि अच्छा, उसके नीचे लिख रहा, लिखा गया है कि the state is leading the efforts to protect constitutional values. यहीं पे इसी चीज़ को लेकर के डिस्प्यूट है, और आगे फिर और अपनी वो चीज़ें कहने की कोशिश कर रहे हैं। क्या ऐसा हो सकता है? क्या राज्य सरकारें ऐसा कर सकती है? सबसे पहली बात तो ये कि जब केंद्र सरकार ने कोई कानून पारित किया और संसद के दोनों सदनों से संवैधानिक तरीके से पारित किया, तो बेशक राज्य उसका विरोध करे, लेकिन इस हद तक कैसे कोई जा सकता है? नहीं जा सकता। कुछ राज्यों ने ये कहा कि नहीं, हम इस कानून, जिसमें पश्चिम बंगाल, Kerala वगैरह वगैरह थे, हम इस कानून को लागू ही नहीं करेंगे। राज्यों ने किस आधार पे ये बात बोली? क्योंकि उनको लागू करने और न करने का अधिकार ही नहीं है। ये केंद्र का सब्जेक्ट है, केंद्र ने कानून पास किया है, हर हाल में उनको लागू करना पड़ेगा। केंद्र, जो संविधान में तीन तरह की सूची बनी हुई है, एक है केंद्रीय सूची जिसमें कि केंद्रीय सब्जेक्ट दिए हुए हैं, उस पर केंद्र सरकार या संसद ही कानून बनाएगी। दूसरा है राज्य सूची जिसमें सिर्फ स्टेट बनाएगा, केंद्र उसमें कुछ नहीं कर सकता। और तीसरा है कंकरेंट लिस्ट, यानी कि समवर्ती सूची जिसमें केंद्र और राज्य दोनों बना सकते हैं। तो ये जो सब्जेक्ट है CAA, ये तो आ, वो केंद्रीय सूची में शामिल है आ, और इस पे जो है सिर्फ और सिर्फ संसद कानून बना सकती है और संसद द्वारा पारित किसी भी कानून को कोई भी राज्य सरकार लागू करने से मना नहीं कर सकती। तो ये विरोध जो है चाहे पश्चिम बंगाल हो, चाहे Kerala हो, चाहे राजस्थान हो, चाहे छत्तीसगढ़ हो, जिन भी राज्यों ने विरोध किया, राजनैतिक रूप से विरोध करना अलग बात है और सरकारी इस कदम उठाना कि हम इस कानून को लागू नहीं करेंगे और विज्ञापन जारी करना, ये एकदम से गलत है। तो अब देखते हैं कि इसमें और आगे क्या डिस्प्यूट किस तरीके से बढ़ता है, क्योंकि आ, पश्चिम बंगाल में जो स्थिति है, यानी कि वहाँ के जो गवर्नर है जगदीप धनखड़ और मुख्यमंत्री ममता बनर्जी, पूरी सरकार और गवर्नर आमने सामने हैं। लगभग वही परिस्थितियाँ Kerala में भी बनती हुई सी दिख रही। आरिफ मोहम्मद खान गवर्नर हैं और उधर जो है मुख्यमंत्री हैं वो लेफ्ट के हैं, विजयन, दोनों आमने सामने हैं, होते जा रहे हैं, क्योंकि अभी आरिफ मोहम्मद खान को जस्ट गवर्नर बनाया ही गया गया है, लेकिन जिस तरीके से विवाद पैदा हो रहा है, लग रहा है कि वहाँ पे भी दोनों का डिस्प्यूट लंबा खींचने वाला है। देखते हैं ये मामला पूरा क्या और कैसे कहाँ तक टर्न लेता है, क्या होता है, फिर इसमें जो भी डेवलपमेंट होगा हम आपको बताते रहेंगे। आप देखते रहिए हमारा digital channel InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।